नमस्कार, जम्मू लद्दाख विजन देख रहे हैं आप और मैं हूँ राजेश कुमार। आज हमारे साथ खास बातचीत करने के लिए हमारे प्रिय मित्र या यूँ कहें कि हमारे अनुज सोनू जी हैं, जो कि एकल अभियान के कर्मठ कार्यकर्ता है और एक पंक्ति में आप से जो है इस इंटरव्यू को मैं प्रारंभ करना चाहूँगा। एक बहुत ही खूबसूरत पंक्ति है, कहा जाता है नर सेवा नारायण सेवा है अपनी है अपना कर्तव्य महान। और आप देख सकते हैं इस व्यक्ति की उम्र, आप स्वयं अनुमान लगा सकते हैं, जिस उम्र में एक व्यक्ति जो है अपने पेरेंट्स से जेब खर्च लेकर ऐश आराम करता है, घूमता है फिरता है, और उस उम्र में सोनू जी जो है समाज का बीड़ा उठाकर समाज के बीच में आकर काम कर रहे हैं। आइए इनसे खास बातचीत करते हैं। सोनू जी, सबसे पहले आप हमारे दर्शकों को अपनी उम्र बता दीजिएगा।
जी जी, अभी मैं सबसे पहले तो आपका धन्यवाद करना चाहूँगा, जो कि आप हर हमेशा हमारी आवाज़ को जनता तक पहुँचाने का प्रयास है, इसके लिए मैं आपका आभारी हूँ। जैसे आपने एज की बात की तो मेरी एज मसा भी ट्वेंटी टू ईयर्स है।
ट्वेंटी टू ईयर्स है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बधाई देना चाहता हूँ कि ज़िला kishtwar में पूरे ज़िला kishtwar का आप कार्य कार्यभार देख रहे हैं एकल अभियान की तरफ से, और एकल अभियान के एकल के अभियान प्रमुख के नाते आप काम देख रहे हैं। तो कैसा अनुभव आपका रहा और आज के इस टाइम में माइनस टेम्परेचर में paddar जैसे क्षेत्र में आप वर्ग लगा रहे हैं, तो आपका अनुभव जानना चाहूँगा सबसे पहले।
जी जी, सबसे पहले तो मैं धन्यवाद करना चाहूँगा संगठन के, जिसने मुझे इस काबिल समझा और मेरे को एक ज़िला की जिम्मेदारी दी है, इसके लिए मैं संगठन का बहुत आभारी हूँ। जैसे आपने अनुभव कहा तो मैं लगभग चार वर्ष से अभी एकल का कार्यकर्ता हूँ। तो पहले मैं ये ऑफिस का काम देखता था, मुझे बहुत अच्छा अनुभव हुआ। जैसे अभियान प्रमुख अभी आज मेरा दायित्व है, मुझे बहुत अच्छा अनुभव आ रहा है, क्योंकि गांव-गांव में हमारा जाना होता है, छोटे-छोटे नन्हे मुन्ने बच्चे जो हमारे विद्यालय में पढ़ते हैं, उनको देख के खुशी होती है, महसूस होता है कि बहुत अच्छा एक संगठन जो है विश्व का अभी सबसे बड़ा संगठन है। एक बहुत मुझे गर्व महसूस होता है कि मैं ऐसे संगठन के साथ जुड़ा हूँ जो बचपन से ही बच्चों को संस्कार देने का काम करता है। और लगभग एक लाख से अधिक विद्यालय हमारे पूरे भारतवर्ष में चल रहे हैं और साढ़े चार लाख गाँव में हमारा एकल अभियान का संपर्क है और मुझे एक गर्व महसूस होता है कि मैं ऐसे संगठन के साथ जुड़ा हुआ हूँ।
आपने कहा आपकी उम्र 22 साल है, सही है? तो 22 साल की उम्र, और इन्होंने कहा कि हमारी जो सेवा आयु जो है एकल अभियान में 4 वर्ष हो चुकी है। कहने का मतलब ये है कि लगभग 18 साल के जब हमारे सोनू जी थे तब से ये राष्ट्र और देश के देश के और समाज के काम में अपने आप को जो है निस्वार्थ कर चुके हैं। पूर्णकालिक कार्यकर्ता के रूप में जो है अपने आप को जो है सेवाएँ दे रहे हैं अपने एकल अभियान में। क्या कहना चाहेंगे सोनू जी, अभी पूरे अंचल kishtwar की अगर हम बात करें तो कितने विद्यालय चल रहे हैं और क्या रूपरेखा आपकी रहती है, हमारे दर्शकों को बताएँ ज़रा।
जी, हमारे अभी अंचल kishtwar में सोलह कार्यकर्ता हैं जो फुल टाइमर है, जो अपने पच्चीस दिन संगठन को देते हैं। इसके साथ साथ तीन सौ विद्यालय हमारे सुचारू रूप से गांव में चल रहे हैं। जैसे कि आज भी हमारे गुलाबगढ़ टीआरसी में वर्ग लगा हुआ है, शिविर लगा हुआ है आचार्यों का। कुछ कोरोना काल जो चल रहा था महामारी, उसके कारण हम वर्ग नहीं लगा पा रहे थे। आज हमने इधर टी आर सी गुलाबगढ़ में वर्ग लगा हुआ जो विद्यालय हमारे बंद पड़े थे, मानो किसी बहन की शादी हो गई थी या कुछ दूसरी समस्या के कारण उन्होंने छोड़ दिया था, आज उनका वर्ग इधर टी आर सी में लगा हुआ है। तो यहाँ पे वो दस दिन प्रशिक्षण वो लेंगे और यहाँ से जाके वो विद्यालय फिर से चलाएँगे।
आपसे भी जानना चाहेंगे कि 300 विद्यालय आपने कहा और 16 कार्यकर्ता का, तो ऐसे में बहुत सारा बजट भी लगता होगा, कहाँ से आता है?
जी जी। जी, ये तो जैसे जो समाज की जिसके अंदर रुचि है वो ये संग्रह आता है गाँव से, गाँव के लोग सहयोग करते हैं, गाँव के सहयोग से ये संगठन चलता आ रहा है। क्योंकि यहाँ पे कोई सरकार कोई फंड्स नहीं देती है, ये गाँव के सहयोग से मानो कहीं हम सत्संग के माध्यम से संग्रह करते हैं, मानो कोई विद्यालय कोई एक डोनेशन देता है विद्यालय के लिए, उस डोनर्स हमारे जो हैं बड़े बड़े डोनर्स बाहर के डोनर्स हैं, और यहाँ पे भी paddar में बहुत सारे ऐसे डोनर हैं जिन्होंने विद्यालय चलाने के लिए ये डोनेशन दी हुई है।
डोनर्स। जी, तो क्या रहता है विद्यालय में, क्या विषय पढ़ाते हैं बच्चों को और क्या मकसद है?
जी।
क्योंकि आज अगर हम बात करें तो सरकारी की सरकारी की अगर बात करें तो आंगनबाड़ी सेंटर्स बच्चों के लिए, छोटे बच्चों के लिए, उसके अलावा प्राइमरी स्कूल्स और प्राइवेट स्कूल्स भी खोल रहे हैं और वहीं साथ साथ एकल अभियान भी एक विद्यालय खोल के चल रहा है और वो भी बच्चों को कहीं ना कहीं शिक्षा का ही शिक्षा ही दे रहा है। तो क्या आपका में डिफरेंट क्या है, इनमें से क्या डिफरेंट आपका रहता है इसमें?
जी, ये मैं ये बताना चाहूँगा जैसे चार से लेके छः दस वर्ष के बच्चों का हम नामांकन करते हैं अपने विद्यालय में, उसमें खासकर हमारा रहता है संस्कार देने का। देखो गवर्नमेंट स्कूल भी चलते हैं, ऐसा नहीं कि हर गांव में आप गवर्नमेंट स्कूल है ही, लेकिन जो संस्कार हम विद्यालय में देते हैं वो मुझे नहीं लगता। मैंने भी गवर्नमेंट स्कूल में पढ़ा हुआ है, लेकिन मुझे नहीं लगता जो एकल विद्यालय के बच्चों को हम पढ़ाते हैं वो गवर्नमेंट स्कूल में नहीं, कहीं भी नहीं हो पाता है, क्योंकि हम संस्कार देने का बच्चों बच्चे को बच्चे बचपन से ही संस्कार देते हैं, तो वैसा मुझे कहीं नहीं लग, लगा गवर्नमेंट स्कूल में। जी।
मतलब मेन जो आपका फोकस रहता है मॉरल एजुकेशन रहती है, संस्कार पक्ष रहता है, ताकि बच्चा जो है संस्कारित हो और अगर संस्कारित है तो वो आगे जाके सब कुछ अपने देश और समाज के प्रति कोई भी काम कर सकता है।
जी जी, वो जी संस्कार पक्ष। जी जी।
तो।